दोस्तों, आज जो है हम अपनी इस ग्रो बैग की मिट्टी को fertile बनाने के लिए, इसके जो खोए हुए पोषक तत्व न्यूट्रिएंट हैं, इनको वापस करने के लिए gobar khad की जगह कुछ और मिलाएँगे, जो कि आपके संग शेयर करेंगे। दोस्तों, मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि मैं अपनी Gardening का खर्चा जो है कम करते जा रहे हैं। मैं जो हूँ तरह तरह से एक्सपेरिमेंट करती रहती हूँ। सक्सेस मिली तो अच्छी बात है, हमें एक चीज़ पता लग गई और नहीं भी सक्सेस मिली, फ्लॉप हो गए तो पता लगा कि इससे कोई रिजल्ट नहीं मिलता है। तो इसके जो है पोषक तत्वों को वापस पाने के लिए मैं जो हूँ ये कंपोस्ट यूज़ कर रही हूँ। ये दोस्तों किचन कंपोस्ट है। मैं आउट ऑफ स्टेशन गई थी तो उससे पहले मैंने इसको बनाया था, एक बार ही पलट पाए थे फिर चले गए थे। तो इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें डिकम्पोज हो गई हैं। ये आम के जो गुठली वगैरह हैं ये भी खोखली हो गई हैं और ये नारियल के छिलके वगैरह तो काफ़ी टाइम ले लेता है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो इसी को मैं यूज़ करूँगी। अब पहले मैं जो था gobar khad यूज़ करती थी, लेकिन इधर जो है मैंने लगभग साल भर से gobar khad लगभग बंद ही कर दिया है। एक साल पहले मैंने जो था gobar khad का खरीदी थी, वही कंज्यूम हुई है, उसके बाद मैंने नहीं खरीदा। फिर मैं कंपोस्ट ही यूज़ कर रही हूँ, चाहे किचन कंपोस्ट रहती है या फिर पत्तियों वाली खाद रहती है या गार्डन वेस्ट से रहती है, वही। इस कंपोस्ट में दोस्तों हमारे किचन में जो भी वेस्ट निकलता है, चाहे सब्जी के छिलके, फलों के छिलके, चाय पत्ती या फिर कहिए ख़राब आटा, बेसन, सब कुछ मैं इसमें mix कर देती हूँ। तो इसमें जो है सभी तरीके के पोषक तत्व रहते हैं। एक तरीके से अगर दालें भी हमारी कोई ख़राब हो गई हैं, चने में कीड़े लग गए हैं, वो सब भी मैं जो हूँ अपने किचन को कंपोस्ट में डाल देते हैं। तो इस तरीके से किचन कंपोस्ट जो है एक तरीके से कहना है कि सभी कुछ उसमें सभी तरीके के आपके न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं जो कि आपकी प्लांट की ग्रोथ के लिए फ़ायदेमंद रहते हैं। है हम सेल्फ सफिशिएंट अपना टेरेस गार्डन बनाना चाहते हैं, यानी कि ऐसा है कि हमें बाहर की तरफ बहुत ज़्यादा डिपेंड ना होना पड़े, तो इसीलिए आपकी मैं ये देख रही हूँ करके क्या रिजल्ट रहता है। नीचे की तरफ देखिए ये पूरा गट्ठा बंधा हुआ है क्योंकि इसको एक ही साइड पलटा था हमने। जब आप इसको बार-बार नहीं पलटोगे अपनी कंपोस्ट को तो ये थोड़ी सी कॉम्पैक्ट टाइप की हो जाती है, देखिए जमी जमी सी हो जाती है। इसीलिए कहते हैं कि हर पंद्रह दिन में कंपोस्ट को ऊपर नीचे करके चला लीजिए, सब mix करते रहिए। तो हमारा तो एक ही बार था, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो एक बार में ही सब डिकम्पोज हो गया, भले ही उसका जैसा जैसा रखा था वैसे ही शेप बना हो। क्योंकि मेरी इस बकेट में देखिए मैंने काफ़ी सारे होल्स कर रखे हैं, तो इसको मैं मिला देती हूँ इसी में। और अभी भी ये कम है, अभी मैं एक और कंपोस्ट ला रही हूँ। ये दोस्तों मेरी पत्तियों की खाद है। गर्मियों में अगर आपने मेरे वीडियोस को देखा होगा तो एक में मैंने दिखाया था, मैंने पत्तियाँ, सूखी पत्तियाँ मिट्टी को लेकर के mix करके कंपोस्ट बनाई थी। उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। और दोस्तों इस मिट्टी की क्वालिटी इतनी अच्छी है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। ये हम केवल महसूस कर रहे हैं छू करके। अभी आपको पास से फील होगा, देखिए कितनी अच्छी है, ये बिल्कुल भुरभुरी हो गई है। तो अब की जैसे ही गर्मी आए, स्प्रिंग आए दोस्तों, जितनी भी सूखी पत्तियाँ हैं कलेक्ट कर लीजिए और ऐसे ही mix करिए, वो वीडियो का लिंक हम डाल देंगे। बिल्कुल ऐसे लग रहा है खाद से भी अच्छी ये हो गई है हमारी। अब इसमें हम जो भी बोएँगे, अभी कुछ दिन में डालेंगे बीज फिर आपके संग वो भी शेयर करेंगे ताकि आपको भी पता लगे और मुझे भी पता लगे कि क्या रिजल्ट रहता है। ये देखिए कितनी बढ़िया मिट्टी हो गई है। शायद मेरा कैमरा अभी भी न्याय नहीं कर पा रहा है दोस्तों, बहुत अच्छी मिट्टी है, मतलब कोई भी स्मेल नहीं, कोई कीड़ा नहीं। हाँ, केचुए ज़रूर मुझे इसमें थोड़े बहुत दिख रहे हैं। दोस्तों मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. Friends, अगर आपको मेरा वीडियो अब तक थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक के बटन पर हिट कर देना और Gardening पर थोड़ा सा भी शौक़ रखते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। जैसे देखिए मेरे gobar khad का भी खर्चा कम हो जा रहा है इस बार। तो अभी ये कंपोस्ट यूज़ कर रहे हैं, जो भी जैसा यूज़ रिजल्ट रहा सब आपके सामने ही आएगा। पोस्ट मैंने बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पलट पाए थे ये, तो वैसे डिकम्पोज ये भी हो गई है क्योंकि मैं फोर्टी डेज़ तो बाहर ही रह कर के आई थी, उसके बाद भी काफ़ी दिनों मतलब पहले का है, ऑलमोस्ट दो महीने तो हो ही रहे होंगे इसका ये है। मैं जो हूँ सितंबर के फर्स्ट वीक में आउट ऑफ स्टेशन चली गई थी, आपको मेरे वीडियोस से पता नहीं चला होगा, लेकिन चले गए थे हम। तो ये जो है सब मैं ऐसे ही निकाल दे रही हूँ, डाल दे रहे हैं इसमें, इसके अंदर जितने भी माइक्रोब्स होंगे सब अंदर चले जाएंगे। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि कंपोस्ट जब भी आप रखो भी कहीं तो उसका मॉइस्चर लेवल ज़रूर बना हुआ रहना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है ना, मॉइस्चर बना रहेगा तो जो उसमें माइक्रोब्स हैं वो ज़िंदा रहेंगे। कंपोस्ट सूख गई तो माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ भी सारी ख़त्म हो जाएंगी। यहाँ पर mix कर दिया है, यहाँ पर भी ला करके जो पत्तियों वाली खाद है इसको भी मैं ऊपर से डाल देती हूँ। तो ये भी वही पत्ती वाली खाद है, मैंने कई बोरी में उस समय बना के रखी थी, तो अब मैं सबको यूज़ कर रही हूँ। इसका रिज़ल्ट भी आपको दिखाएंगे। अभी मैं क्या बोती हूँ, बीज वीज खरीद के लाना है मुझे। दोस्तों अगर जो है gobar khad के बिना यूज़ करे हमें इसी कंपोस्ट में अच्छा रिज़ल्ट मिल गया तो समझ लीजिए मेरी Gardening का खर्चा बहुत कम हो गया है, लगभग फ्री की ही मेरी Gardening होने लगेगी। तो इसमें भी मिला दी मैंने पत्तियों वाली खाद। बहुत बढ़िया है दोस्तों ये खाद। मैं इसका टेक्सचर देख रही हूँ और इसकी स्मेल भी देख रहे हैं। अगर कंपोस्ट हमारी ब्लैक गोल्ड है तो ये जो पत्तियों वाली खाद है ये ब्राउन गोल्ड है। नेचर द्वारा दिए गए ये फ्री के गिफ्ट हैं, इनके भरपूर मात्रा में यूज़ करिए और अपनी Gardening को आसान बनाइए, साथ में सस्ती Gardening भी करिए। फालतू में बार-बार हम लोग को मार्केट पर डिपेंड होना ना पड़े। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो देखो फिर से कह रहे हैं थम्स अप दे देना। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।